हमें शो करना है डायगोनल ऑफ अ rhombus है perpendicular to each other. यहाँ पे हम एक rhombus बनाते हैं ए बी सी डी, इसका डायगोनल होगा ए और सी को ज्वाइन कर दूं तो ए सी डायगोनल होगा मेरा, ऐसे ही बी और डी को ज्वाइन कर दूं तो बी डी डायगोनल होगा मेरा। ये जहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं वो पॉइंट ओ मान लेते हैं। इसको हम लिख लेते हैं। गिवन है हमें एक rhombus A B C D, show करना है डायगोनल्स perpendicular हैं, यानी ए सी और बी डी perpendicular हैं। अब perpendicular शो करने के लिए हमें यहाँ पे ये सारे angle A O B, B O C, D O C और ये ए ओ डी, इन चारों एंगल्स को हमें 90 प्रूव करना है, तभी ए सी और बी डी perpendicular आएंगे। इसको हम शो करते हैं। अब यहाँ पे ए बी सी डी एक rhombus है तो इसकी सारी साइड्स इक्वल होगी, तो A B, B C, C D और डी ए मेरा इक्वल आ गया। अब यहाँ पे 90 प्रूव करने के लिए ये एंगल ए ओ बी और बी ओ सी, मैं यहाँ पे दो ट्रायंगल मानता हूँ, एक मानता हूँ ट्रायंगल ए ओ बी और एक मानता हूँ ट्रायंगल सी ओ बी। हम इन दोनों ट्रायंगल से कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे, फिर मेरा ये वाला एंगल, एंगल ए ओ बी और एंगल बी ओ सी, ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। इसके आगे हम फिर सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पे इन दोनों ट्रायंगल से कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने के लिए यहाँ पे ओ ए और ओ सी इक्वल है, क्योंकि diagonals of a parallelogram bisect करते हैं, और जो ए बी सी डी है मेरा ये rhombus है, rhombus पैरेललोग्राम होता है। ऐसे ही ओ बी मेरा यहाँ पे कॉमन है, O B equal to O B, और ए बी और बी सी ये मेरे इक्वल है क्योंकि साइड्स ऑफ rhombus इक्वल होती हैं। तो यहाँ पे मेरा तीनों साइड्स इक्वल हैं, यानी एस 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 सिमिलैरिटी से मेरे दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट आ गए। इसका मतलब यहाँ पे मैं कह सकता हूँ मेरा एंगल ए ओ बी यानी ये, ये वाला एंगल और एंगल सी ओ बी यानी ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल्स मेरे इक्वल हैं बाय सी पी सी टी। इसको हम सॉल्व करते हैं। अब, अब यहाँ पे मेरे ये दोनों एंगल्स इक्वल हैं। ये जो लाइन है मेरी ए सी, ये एक लाइन है, तो ये दोनों एंगल्स होंगे मेरे लीनियर पेयर में। तो मेरा एंगल ए ओ बी और एंगल सी ओ बी इन दोनों का सम होगा 180 डिग्री। यानी अब ये दोनों एंगल्स इक्वल है मेरे ए ओ बी और सी ओ बी, तो इसको पुट कर देता हूँ मैं एंगल सी ओ बी को एंगल ए ओ बी, तो ये आ जाएगा twice of angle A O B equal to 180, यानी एंगल ए ओ बी आएगा मेरा 90 डिग्री। तो मेरा यहाँ पे ये वाला एंगल 90 आ गया, मुझे बाकी एंगल्स को 90 प्रूव करना है। अब हमें पता है कि ए ओ बी और सी ओ बी ये दोनों एंगल्स इक्वल हैं, तो मेरा यहाँ पे ये वाला एंगल भी 90 आ जाएगा। तो मेरे यहाँ पे दो एंगल्स 90 आ गए, बाकी प्रूव करने हैं। अब यहाँ पे मैं नोटिस करूँ मेरा ये वाला एंगल और ये एंगल ए ओ बी ये दोनों एंगल्स इक्वल होंगे, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स। तो मेरा यहाँ पे ये एंगल डी ओ सी ये भी होगा 90 degree by vertically opposite angle. Similarly ये वाला एंगल, एंगल बी ओ सी और ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल्स मेरे इक्वल होंगे। तो मेरा यहाँ पे ए ओ डी आएगा मेरा 90 डिग्री, यानी यहाँ पे ये वाला एंगल 90 आ गया। तो मेरे चारों एंगल्स 90 आ गए यहाँ पे, इसका मतलब।
अब क्योंकि ये चारों एंगल्स 90 हैं तो ए बी और सी डी मेरा perpendicular है, यही प्रूफ करना था हमें।